नमस्कार दोस्तों, जब कभी हम मार्केट में inverter को खरीदने जाते हैं तो वहाँ पर हमें मुख्य दो तरीके के inverter देखने को मिलते हैं। पहला Square wave inverter, दूसरा Sine wave inverter. अब इस जगह हम सभी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर इन दोनों में से हमें कौन सा inverter लेना चाहिए, कौन सा हमारे लिए सही रहेगा। और दोस्तों, कुछ लोग यहाँ पर कम नॉलेज होने की वजह से अपने कीमती रुपए को भी गलत inverter में खर्च कर देते हैं। तो आज का हमारा यह वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल साबित होने वाला है। दोस्तों, आपको मैं स्टार्टिंग में बता दूँ कि यह जो काफी इंफॉर्मेटिव वीडियो है, यह luminous के द्वारा स्पॉन्सर किया गया है, क्योंकि luminous कंपनी यह चाहती है कि सभी लोग अगर कोई भी प्रोडक्ट खरीदने मार्केट में जाते हैं तो उस समय उन्हें इस बारे में नॉलेज होना चाहिए, गाइड होना चाहिए कि वह क्या चीज खरीद रहे हैं, उनके लिए कौन सी चीज जरूरी है। वैसे दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद में आप Sine wave और Square wave दोनों में से जो भी inverter आपकी रिक्वायरमेंट को सूट करता है वह फाइनल करके luminous का बाय कर सकते हैं, क्योंकि जैसा हमें पता है luminous इंडिया का एक काफी रेपुटेटेड ब्रांड है जिनके प्रोडक्ट हमेशा सही कीमत में बेस्ट क्वालिटी और सर्विस ऑफर करते हैं। luminous के प्रोडक्ट इतने अच्छे होते हैं कि यह अपने हर प्रोडक्ट पर आपको मिनिमम दो साल की वारंटी ऑफर करते हैं। साथ ही साथ इनके प्रोडक्ट लेने का एक बेनिफिट यह भी है कि luminous के प्रोडक्ट की सर्विस मेंटेनेंस के लिए आपको कभी भी कहीं बाहर जाना नहीं पड़ता। इनके technician खुद आपके घर आकर ऑन साइट वारंटी देते हैं, मतलब आपके घर आके आपके प्रोडक्ट को सही करते हैं। और इन सभी बातों के कारण ही आपने कई बार देखा होगा कि मैं luminous के प्रोडक्ट को हमारे चैनल के ऊपर फीचर करता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, अब हम नेक्स्ट हमारे सवाल पर आते हैं कि आखिरकार Square wave और Sine wave दोनों में से कौन सा inverter हमें खरीदना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, आपके लिए कौन सा inverter ज्यादा सही रहेगा यह पूरा का पूरा डिपेंड करता है कि आप इस inverter पे किस प्रकार के लोड को जोड़ने वाले हैं। अगर आप आपके inverter पर आपके घर के बेसिक लोड जैसे कि ट्यूबलाइट, पंखा, स्मॉल टीवी यह सब चलाने वाले हो तो उस केस में आप Square wave inverter को भी खरीद सकते हैं। लेकिन अगर आप आपके inverter पे कुछ सेंसिटिव उपकरण या फिर एडवांस सर्किट वाले उपकरण को जोड़ने वाले हो, जैसे कि हमारा laptop, washing machine, LED TV, अगर आप यह सभी उपकरण चलाना चाहते हो तो उस समय यही प्रेफर किया जाता है कि आप Sine wave inverter को ही खरीदें। अब यहाँ पर कई लोगों के मन में अगला सवाल यह आएगा कि आखिरकार ऐसा क्यों है कि हमारे बेसिक उपकरण चलाने के लिए तो हम Square wave inverter को खरीद सकते हैं, लेकिन अगर हम LED TV, washing machine, fridge जैसे उपकरण चलाना चाहते हैं तो उस समय हमें Sine wave inverter ही खरीदना चाहिए। आखिर इसके पीछे क्या वजह है? तो देखिए दोस्तों, इसको समझना काफी ज्यादा सिंपल है। जैसा कि हम सभी को ऑलरेडी पता है कि आखिर जो inverter होता है, इस inverter का काम क्या होता है। तो ये जो inverter होता है, यह inverter जब हमारी इलेक्ट्रिसिटी कट होती है, जब बिजली की कटौती होती है, तो उस समय जो हमारे पास में रखी battery है जिसमें इलेक्ट्रिसिटी को हमने स्टोर कर रखा है, उस battery पर हमारे उपकरण को चलाने का काम करता है। अगर मैं आपको आसान शब्दों में समझाऊं तो हमारा जो इलेक्ट्रिकल करंट होता है वह दो तरीके का होता है, पहला एसी करंट और दूसरा डीसी करंट। अभी जो हमें पावर हाउस से जो करंट मिलता है, जो हमारे गवर्नमेंट के टावर से जो हमारे घर में सप्लाई आती है, वह हमारा एसी करंट होता है, जिससे हम हमारे उपकरण को आसानी से चला लेते हैं। जबकि जो करंट हमें हमारे battery से पावर बैकअप के लिए मिलता है, जो हम स्टोर करके रखते हैं, वह हमारा डीसी करंट होता है। अब जब कभी हमारे घर पे बिजली की कटौती हो जाती है तो उस केस में हमारी इस battery में स्टोर डीसी करंट से हम हमारे उपकरण को चलाना चाहते हैं। लेकिन अब यहाँ पर हमारे सामने एक दिक्कत यह आ जाती है कि हमारे पास में जो सप्लाई है वो तो हमारे पास में डीसी सप्लाई है, लेकिन हमारे पास में जो घरों में उपकरण है वह हमारे एसी सप्लाई से चलते हैं। तो अब हमें क्या करना होगा, हमें यही करना होगा कि हमारे पास में जो डीसी करंट है, इस डीसी करंट को हम एसी करंट में बदल दें और फिर बाद में इस एसी करंट से हम हमारे उपकरण को चला लें। तो दोस्तों यह जिस चीज की हमें रिक्वायरमेंट है यही काम हमारा inverter करता है। हमारा inverter इस डीसी करंट को एसी करंट में बदलने का ही काम करता है। तो दोस्तों अब आपको यह तो पूरी तरह से क्लियर हो गया है कि आखिरकार inverter का काम क्या है। inverter का काम सिंपल सा है, हमारे डीसी करंट को एसी करंट में बदलना। अब दोस्तों हमारे नेक्स्ट और मुख्य सवाल पे आते हैं कि आखिर Sine Wave Inverter और Square wave inverter इन दोनों में क्या अंतर है। तो दोस्तों जैसा मैंने आपको बताया, inverter का काम होता है डीसी करंट को एसी करंट में बदलना। अब यह जो हमें एसी करंट मिल रहा है यह किस क्वालिटी का है वह हमारा डिपेंड करेगा कि हमारा inverter किस टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है। और मार्केट के अंदर जो inverter आते हैं वो हमारे मुख्य दो तरीके की टेक्नोलॉजी पे काम करते हैं। Number one square wave technology और सेकंड हो जाती है हमारी Sine Wave टेक्नोलॉजी। अब दोस्तों हम नेक्स्ट थोड़ा यह जान लेते हैं कि आखिर यह Square wave टेक्नोलॉजी जो कि एक पुरानी टेक्नोलॉजी हो गई है, इसके inverter लगाने से हमें क्या दिक्कतें आ सकती है। तो दोस्तों अगर मैं आपको इसको थोड़ा प्रैक्टिकल तरीके से बताऊं तो आपने कई जगह पर देखा होगा कि जब कभी इलेक्ट्रिसिटी कट हो जाती है और हम हमारे inverter से हमारे लोड को, हमारे उपकरण को चलाते हैं, तो उस समय हमारे जो उपकरण है उस उपकरण से एक हमिंग साउंड आती है। यह आपको आपके फैन और आपके inverter में काफी ज्यादा सुनने को मिलती है। ऐसा इस वजह से होता है क्योंकि उस जगह पर Square wave टेक्नोलॉजी वाले inverter का उपयोग किया गया है। दोस्तों यह inverter कीमत में Sine Wave से थोड़े सस्ते होते हैं, पर यह जो एसी करंट हमें कन्वर्ट करके देते हैं वह पूरी तरीके से फिल्टर नहीं होती है, जिसकी वजह से हमारे जो उपकरण है, जो लोड है, उनमें से हमिंग साउंड हमें देखने को मिलती है। जबकि वहीं अगर हम हमारे उपकरण को, हमारे लोड को Sine Wave टेक्नोलॉजी वाले inverter से कनेक्ट करते हैं तो उस समय हमारे उपकरण में से कोई भी हमिंग साउंड नहीं सुनाई देती है, क्योंकि यह जो Sine Wave टेक्नोलॉजी है यह एक नई और एक एडवांस टेक्नोलॉजी है। आप ऐसे समझ सकते हो कि जो हमारे पावर ग्रिड से हमें सप्लाई हमारे घरों में मिलती है, यह Sine Wave टेक्नोलॉजी वाले inverter बिल्कुल हमारे ग्रिड की जैसी ही पावर कन्वर्ट करके हमें देते हैं। तो दोस्तों अब आपने यह जान लिया कि आखिरकार इन दोनों inverter में क्या अंतर है, लेकिन अब हम हमारे डायरेक्ट जवाब पे आते हैं कि आपको इनमें से कौन सा inverter खरीदना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, जो Square wave inverter होता है, माना कि हमारी पुरानी टेक्नोलॉजी पर काम करता है, लेकिन अगर आपका बजट काफी कम है तो आपको यही inverter लेना चाहिए, क्योंकि Square wave inverter की कीमत Sine wave टेक्नोलॉजी वाले inverter से कम होती है। इसके अलावा माना कि इस inverter से हमें थोड़ी हमिंग साउंड सुनाई देती है, लेकिन अगर आपका उपयोग सिर्फ लाइट, पंखे, छोटी टीवी जैसे उपकरण को ही चलाना है तो आप इस inverter को खरीद सकते हैं। लेकिन सेकेंड केस में अगर आपके पास में बजट की दिक्कत नहीं है, अगर आप थोड़े और एक्स्ट्रा रुपए जोड़ सकते हो तो आपको जरूर से Sine wave inverter को ही खरीदना चाहिए, क्योंकि यह inverter हमें बिल्कुल पावर ग्रिड से मिलने वाली एसी करंट की तरह ही पावर कन्वर्ट करके देते हैं, जो कि हमारे उपकरण के लिए पूरी तरीके से सेफ होती है। और इसके अलावा एक बात और कि अगर आप आपके inverter पर सेंसिटिव उपकरण जैसे कि आपके लैपटॉप, एसी, एलईडी टीवी जैसे उपकरण को चलाने वाले हो तो उस समय आपको हमेशा Sine wave टेक्नोलॉजी वाले inverter की तरफ ही जाना चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि अब आपको पूरी तरीके से क्लियर हो गया होगा कि किस जगह पर हमें किस टेक्नोलॉजी वाले inverter को लगाना चाहिए। आखिरी में एक बात दोस्तों कि अगर आप luminous के प्रोडक्ट को ऑनलाइन बेस्ट कीमत में, बेस्ट प्राइस में खरीदने की सोच रहे हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे रिकमेंड best inverter के लिंक दे दिए हैं, आप उन्हें देख सकते हो। अभी आप यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ पे आपको luminous के सभी Sine wave टेक्नोलॉजी पर काम करने वाले inverter की लिस्ट दिख रही है। यहाँ पर आप आपके लोड के अकॉर्डिंग आपके लिए कौन सा best inverter है वो खरीद सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैंने Square wave inverter का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप इस साइट पर आके Square wave inverter को भी देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपके लिए यह वीडियो काफी ज्यादा हेल्पफुल साबित हुआ होगा। आपको यह वीडियो कैसा लगा प्लीज वीडियो को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल के वीडियो अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।